गरीब भक्त। एक गांव में एक निर्धन व्यक्ति रहता था। वह इतना निर्धन था कि मुश्किल से अपने परिवार के लिए एक वक्त का खाना जुटा पाता था। लेकिन उसने कभी अपनी निर्धनता की शिकायत किसी से नहीं की। उसके पास जो कुछ था वह उसी में संतुष्ट था। वह देवी का बहुत बड़ा भक्त था, इसीलिए वह पूजा करने के लिए हमेशा मंदिर जाता था। मंदिर जाने के बाद ही वह अपने कार्य पर जाता था। एक दिन देवी को अपने इस गरीब भक्त पर दया आ गई। इसलिए एक दिन सुबह सुबह देवी ने अपनी दिव्य शक्ति से मंदिर के बाहर एक सोने के सिक्कों से भरा थैला रख दिया। वह भक्त मंदिर आया और आंखें बंद करके मंदिर के चारों ओर देवी का ध्यान करते हुए परिक्रमा करने लगा। आंखें बंद होने के कारण वह सोने के सिक्कों से भरा थैला नहीं देख पाया और यूं ही चला गया। यह देखकर देवी ने सोचा, समय से पहले और भाग्य से अधिक किसी को कुछ नहीं मिलता।